Accounts. Dear friends, इस video में हम Senior Auditor test preparation के बारे में जो अभी AGP department में वैकेंसीज अनाउंस हुई है उसके प्रिपरेशन के बारे में एक डिटेल video में बना रहा हूँ। इस video के थ्री कंपोनेंट्स हैं कि Senior Auditor test preparation कैसे करें, Senior Auditor Syllabus क्या होगा और uh, जो वैकेंसीज आई है उसकी ये अपॉइंटमेंट कैसी होगी, प्रोविंशियल कोटा और ओपन मेरिट, इसका क्या सिस्टम होता है। तो इन थ्री कंपोनेंट्स को हम डिटेल ब्रीफली जो है डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो और इसमें हम डिस्कस करेंगे जो Senior Auditor test preparation है, FCPS का Syllabus होता है जिसके थ्रू टेस्ट आता है। तो उस टेस्ट में ट्वेंटी मार्क्स, टोटल हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है। ट्वेंटी मार्क्स उसमें इंग्लिश का पोर्शन है, बाकी एटी मार्क्स जो है उसकी किस तरह होता है, मतलब कौन से टॉपिक से कितने परसेंट जो है एम सी क्यूज़ जो है वो आते हैं। तो मैंने टू मरतबा FCPS test दिया है Senior Auditor के, टू डिपार्टमेंट, CGA department और AGP department का टेस्ट मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। तो इसलिए उसका मुझे एक्सपीरियंस है और मैंने ऑलरेडी नोट किया हुआ है कि किस टॉपिक से या कौन से एरिया से आ, कितने परसेंट जो है मार्क्स वो एग्जामिन करते हैं। तो इनको इंशाल्लाह हम डिटेल डिस्कस करेंगे। तो काइंडली आप फुल video जो है उसको देखें ताकि आपको आइडिया हो जाए। बिफोर Test preparation हम डिस्कस करेंगे कि FCPS का जो Senior Auditor वैकेंसीज है उसका Syllabus क्या है। जैसे कि आप जानते हैं कि डिफरेंट डिपार्टमेंट में Senior Auditor जो है उसकी वैकेंसीज आती है। रेलवे डिपार्टमेंट है, पाकिस्तान मिलिट्री अकाउंट्स डिपार्टमेंट है, ठीक है, CGA department जो जिसको कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स कहते हैं, और AGP department auditor general of Pakistan. तो ये थ्री डिपार्टमेंट्स जो है, AGP department, Pakistan military accounts department और railway department, for the very past ten years इसका Syllabus जो है बिल्कुल सेम आता है, ठीक है। हर साल इसका या हर दो साल बाद जो वैकेंसीज अनाउंस की जाती है तो इसका Syllabus सेम होता है, सिर्फ CGA department का Syllabus डिफरेंट होता है। तो इसको हम कंपेयर करेंगे कि अब आज FCPS के Senior Auditor जितने भी Syllabus है उसमें कौन कौन से टॉपिक्स जो है वो सेम होते हैं और कौन से टॉपिक्स है जो कभी कभी वेरी करते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको आइडिया हो जाएगा आज से, और ताकि आ करे कि FCPS Syllabus कब अपलोड करे, ताकि आप आज से ही स्टडी स्टार्ट करें अकॉर्डिंग टू जो पास्ट Syllabus है उसका मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मैंने इसका एक डिटेल से कंपैरिजन बनाया हुआ है, ठीक है। तो जो ग्रीन कलर में एरियाज़ हैं जो हमारा लेफ़्ट साइड पे है, ये AGP department, Pakistan military account department and railway department, इसका तकरीबन पिछले दस साल से ये Syllabus है। जो हमारा राइट साइड पे है ये CGA department है, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट, ठीक है। तो नीचे इसमें जो ग्रीन एरियाज़ है इसका मतलब ये है कि ये दोनों Syllabus में सेम है। रेड जो पोर्शन है इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ CGA department में जो है ये एरियाज जो है इंक्लूड किए गए थे, ठीक है। बाकी मैं साथ साथ बताता जा रहा हूँ कि number one accounting principle and procedures, ये दोनों Syllabus में सेम है और इसी Syllabus में भी होगा जो एजीपी डिपार्टमेंट का कभी करंटली वैकेंसीज अनाउंस की गई है, ठीक है। तो ये टॉपिक बिल्कुल आप आज से ही स्टार्ट करना स्टार्ट करें, accounting principle and procedure. Second journal and ledger and cash book, ये भी तकरीबन दोनों Syllabus में सेम है, ठीक है। बाकी ये जो ब्लैक कलर में ये तीन एरियाज़ हैं, ये एजीपी डिपार्टमेंट के Syllabus में पास तकरीबन 10 साल से ये कंटिन्यूसली ये टॉपिक्स हैं, तो आप इसको भी जो है प्रिपेयर करें। एडजस्टमेंट एंड डिप्रिसिएशन, ये ऑलरेडी अकाउंटिंग का ही टॉपिक है। Number four scrutiny of record for audit purpose, settlement और ऑडिट ऑब्जेक्शंस, ठीक है। फिर है ये ग्रीन है, ठीक है, तो ये मतलब ये कि सी जी सी जी ए डिपार्टमेंट के Syllabus में भी ये टॉपिक है। Preparation of annual budget important, financial planning and cost accounting, heads of account, reapportionment of funds and supplementary grants, preparation of pension documents, public procurement rule 2004, ठीक है। तो ये तो है Syllabus. तो इसका शेयर करने का मतलब मेरा यही था कि आप बहुत से फेसबुक पेजेस पे मैं देख रहा हूँ कि लोग Syllabus के बारे में कंटिन्यूसली क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो काइंडली आप प्रिपरेशन पे फोकस करें और इन जो ये पुराना जो Syllabus है उसको उनके स्टडी कर, इसमें सिर्फ एक या दो जो है एरियाज़ वो अगर अगर चेंज करना चाहिए एफ सी बी एस तो चेंज होंगे, वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट होगा या बिजनेस टैक्सेशन होगा या बेसिक आईटी नॉलेज होगा, जो 2017 में सी जी ए डिपार्टमेंट में ये तीन एरिया जो है इंक्लूड किए गए थे, ठीक है। तो ये था Syllabus. इसके बाद हम डिस्कस करते हैं क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्या है जो अभी Senior Auditor, क्योंकि ज़्यादातर कैंडिडेट्स ने जिन्होंने अप्लाई किया है वो अभी तक कन्फ्यूजन का शिकार है कि हम आया एलिजिबल है कि नहीं है, ठीक है। तो जो लोग जिन्होंने बैचलर किया है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, मत सपोज़ उन्होंने बीबीए किया है, एमबीए, तो दे आर एलिजिबल, ठीक है। या जो स्टूडेंट जिन्होंने बैचलर किया है टू इयर्स, लेकिन उनके मेजर सब्जेक्ट्स वो इकनॉमिक्स, स्टेट्स, मैथ्स, इनका ये तीन मेजर सब्जेक्ट्स हों। इसमें अगर इकनॉमिक्स जो स्टूडेंट जिसने टू इयर्स बैचलर किया है उसने इकनॉमिक्स पढ़ा हो तो वो एलिजिबल है, अगर उसने स्टेट्स पढ़ा हो तो भी एलिजिबल है, अगर उसने मैथ्स पढ़ा हो तो भी एलिजिबल है। जो स्टूडेंट्स ACCA बैकग्राउंड से हैं और उनका नॉलेज लेवल क्वालिफाई है और नॉलेज लेवल के साथ साथ उन्होंने बैचलर भी किया है टू ईयर का, तो वो एलिजिबल है। अगर बैचलर ना हो तो वो एलिजिबल नहीं है, क्योंकि पिछले दो तीन साल से ज़्यादातर ACCA स्टूडेंट वो टेस्ट पास कर जाते हैं, लेकिन इंटरव्यू इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं किया जाता। क्यों? क्योंकि उनके पास बैचलर डिग्री नहीं होता। जो स्टूडेंट्स सी ए जिनका फाउंडेशन लेवल क्लियर है और उन्होंने बैचलर किया है तो वो भी एलिजिबल है। एज के अगर हम देखें तो एज ट्वेंटी मिनिमम है और मैक्सिमम 28 ईयर्स एज जो है लिमिट है, लेकिन इसमें फाइव ईयर रिलैक्सेशन है। तो गुड न्यूज़ वो लोग हैं उनके, उन लोगों के लिए है जो लोग 28 ईयर से अबव है, तो वो भी एलिजिबल है, लेकिन 33 इयर्स जो है उससे ज़्यादा एलिजिबल नहीं है एज अगर उनका ज़्यादा हो। ए जी पी डिपार्टमेंट के जो अभी वैकेंसीज आई है उसके टोटल वैकेंसीज 125 हैं, ठीक है। इसमें नाइन जो है ये वैकेंसीज ये ओपन मेरिट है, ठीक है, नाइन ओपन मेरिट है और 116 ये जो है ये मेरिट बेस होंगे, प्रोविंशियल जो कोटाज है उन पे ये अपार्शन किया जाएगा। लेकिन ये जो नाइन ओपन मेरिट है उसकी एलोकेशन कैसे की जाती है? सपोज़ ये है कि सपोज़ थ्री कैंडिडेट्स जो के पी के से बिलोंग करते हैं और टॉप नाइन में उन्होंने अपनी सीट कंफर्म कर ली, मतलब वो टॉप थ्री पोजीशन में आ गए, ठीक है। तो ये थ्री जो लोग हैं ये के पी के से बिलोंग करते हैं, तो ये के पी के के सीट्स में जो जो कोटा रखा हुआ है एफ सी पी एस ने, इसमें के पी के के पंद्रह जो है वैकेंसीज़ हैं, टोटल एक सौ सोलह में से पंद्रह वैकेंसीज़ ये के पी के है। तो के पी के का ये फिफ्टीन सीट जो है इससे अफेक्ट नहीं होगा क्योंकि वो लोग ओपन मेरिट पे आए। तो बाकी पंजाब के सिक्सटी थ्री है, सिंध रूरल के फोर्टीन वैकेंसीज़ है, सिंध अर्बन के टेन वैकेंसीज़ है, के पी के के फिफ्टीन और बलूचिस्तान के सेवन वैकेंसीज़ हैं, ठीक है। तो हमने डिस्कस किया, Syllabus डिस्कस किया, हमने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिस्कस किया, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे कि Senior Auditor test preparation कैसे करें और आ, उसके लिए कौन से मटेरियल यूज़ करें। तो आप काइंडली इस video को कम्प्लीटली देखें ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए और आप लोग सही। अच्छा फ्रेंड्स, अब हम आते हैं Senior Auditor test preparation के बारे में। गुड न्यूज़ यही है कि मैं आप, आप आपके साथ एक स्ट्रेटजी जो है उसको शेयर करूंगा, जिससे इंशाल्लाह अगर आप कमिटेड है, ठीक है, अगर आपकी मतलब पिछले मतलब एकेडमिक स्टडीज़ में अगर आपकी इतनी बेसिक स्ट्रॉन्ग भी नहीं है तो इंशाल्लाह I hope के इस स्ट्रेटजी से आपको बिल्कुल हेल्प हो जाएगी, ठीक है। और इस स्ट्रेटजी को मैं आपके साथ शेयर भी करूँगा, डिफरेंट वीडियोस में आपके साथ लेक्चर्स भी लेक्चर्स के थ्रू ये शेयर करूँगा इंशाल्लाह। तो स्ट्रेटजी ये है कि पहले मैं आपके साथ शेयर करूं कि जब मैं first time senior auditor test के लिए मैंने अप्लाई किया, उस वक्त मैं ए सी सी ए के लास्ट पेपर में था, मतलब प्रोफेशनल लेवल के पेपर्स पे था। तो हुआ ये कि Senior Auditor ये पोस्ट का नाम है ना, वैकेंसीज जो Senior Auditor अनाउंस होते हैं, तो ये सीनियर वर्ड से मैं थोड़ा सा मैंने उसको मिस अंडरस्टैंड किया। आ, कैसे इस तरह के मैं समझा कि ये सीनियर मोस्ट जॉब है तो इसकी जो है जॉब ड्यूटीज़ भी बहुत ज़्यादा मतलब प्रोफेशनल होगी और इसमें ये है कि इसकी जो सिलेक्शन है वो भी थोड़ा सा कम्प्लेक्स होगा, क्योंकि मुझे इससे पहले फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का, का कोई भी टेस्ट मैंने नहीं दिया था और ना कोई आइडिया था। तो मैंने ये किया कि मैंने एस सी सी ए के प्रोफेशनल लेवल के पेपर्स उठाए, उससे मैंने प्रिपरेशन की, बेसिक्स को मैंने बिल्कुल ही टच नहीं किया, ठीक है, और ना मैंने F C P S syllabus देखा था, तो इसकी जिसकी वजह से मुझे टेस्ट में बिल्कुल बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी आई, ठीक है। और उन्होंने वेरी क्योंकि मैंने प्रोफेशनल लेवल की स्टडी की थी, प्रोफेशनल लेवल पेपर्स की स्टडी की थी और टेस्ट में बिल्कुल बेसिक ही उन्होंने टेस्ट किए थे। अगर आपने अगर बेसिक जो है वो रिवीजन उसकी नहीं की होगी तो आप लोगों को भी उसकी बहुत ज़्यादा मुश्किल आएगी। तो अगर क्योंकि आप लोगों के पास नॉलेज है, आप आप लोगों ने या तो एम बी ए किया है या बी बी ए किया गया है या सी ए या S C C A background से, तो नॉलेज तो आप लोगों के पास है, लेकिन गाइडेंस चाहिए। तो गाइडेंस इंशाल्लाह मैं ही आपको दूंगा, ठीक। आपको बेसिक बी कॉम लेवल, आप जिस सब सब्जेक्ट से भी बिलोंग करते हैं, आप अपने बेसिक्स के बुक्स उठाएं, जो फाउंडेशन फाउंडेशन लेवल की बुक्स है ना, जो जहाँ पे आपने स्टार्ट ली, एडमिशन लिया, ठीक है, उसी के बुक्स उठाएं, ठीक है, उससे प्रिपरेशन करें। तो अच्छा, जब मैं टेस्ट में गया तो टेस्ट में मुझे मैंने पेपर में देखा तो बिल्कुल बेसिक उन्होंने टच किया था। सपोज़ इस तरह के कि maximum number of shareholders in private company and public company are, तो ये तो बिल्कुल मतलब नंबर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस थे ना, लेकिन आ, मुझे पता नहीं था कि कितने होते हैं क्योंकि भूल गया था ऑलरेडी। मैं मेरा प्रोफेशनल ए सी सी ए और इसका आ, पाकिस्तान एजुकेशन इसमें थोड़ा सा फ़र्क है, ठीक है, आ, जिसकी वजह से आ, इसमें मुझे थोड़ा सा मुश्किलात आए, तो मैं अनफॉर्चुनेटली मैं क्वालिफाई ना कर सका, ठीक है। आ, अच्छा, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे, तो ये मैं क्वालिफाई ना कर सका, लेकिन लकीली ये हुआ कि नेक्स्ट ईयर दोबारा वैकेंसीज आई सी जी ए डिपार्टमेंट में, लेकिन उस वक्त मुझे आइडिया हो चुका था कि एफ सी पी एस जो है Senior Auditor टेस्ट में बेसिक्स ही टच करते हैं, तो उस तो मैंने क्या किया, मैंने बी कॉम लेवल के बुक्स उठाए, उससे मैंने तैयारी की, अकाउंटिंग मैंने पढ़ा, cost accounting मैंने पढ़ के एफ सी पी एस जो सिलेबस है उसको मैंने डाउनलोड किया, ठीक है, उसी के बेस मैंने स्टडी की। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा टेस्ट बहुत ज़बरदस्त हुआ था। और इन बुक्स से मैंने अब क्या किया, मैंने अपने नोट्स बनाए, ठीक है, प्रैक्टिस के लिए मैंने एक बुक जो है उसको यूज़ किया जो मैं भी आपके साथ शेयर करूँगा, और जो मैंने अकाउंटिंग के लिए बुक यूज़ किया था उसको भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। तो आप लोगों को जो है टेंशन नहीं लेनी, बस आप लोगों ने तैयारी करनी है, ठीक है।
अच्छा, आप लोगों को एक एडवाइस देना है कि काइंडली आप लोग जो फेसबुक पे शेयर मटेरियल्स है ना उसको यूज़ ना करें। जो पीडीएफ फाइल में बहुत ज़्यादा मैं स्टूडेंट्स को अक्सर देखता हूँ कि वो रिक्वेस्ट करते रहते हैं कि काइंडली आप वीडियो शेयर ये आप ये फ़ाइल शेयर करें, ये वाला नोट शेयर करें, ये बुक पीडीएफ में शेयर करें। तो kindly please avoid these things, क्योंकि जब मैंने स्टडी स्टार्ट किया था इनिशियली तो मैंने भी यही किया था। मेरा अभी भी लैपटॉप में एक फोल्डर है, उसको मैंने भर दिया था इन फाइल पीडीएफ फाइल से, लेकिन लकीली अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मैंने उसको एक फ़ाइल भी अभी तक ओपन नहीं किया। लेकिन वैसे भी स्टूडेंट की होती है ना कि वो उनके पास ज़्यादा डेटा हो तभी उनकी प्रिपरेशन सही होगी। तो आप लोग इससे प्लीज़ अवॉइड करें। मैं अकाउंटिंग के लिए आपको एक ही बुक सजेस्ट करूँगा और इंशाल्लाह मैं गारंटी कर रहा हूँ कि उससे आपकी अकाउंटिंग का जो पोर्शन है तो वो ज़रूर कवर हो जाएगा। मैं अभी इस video के बाद में आपके साथ जो जो FCPS के जो हंड्रेड मार्क्स है इसकी एलोकेशन भी करवाऊँगा कि ट्वेंटी मार्क्स जो इंग्लिश के अलावा जो एटी मार्क्स रहते हैं उसको कौन कौन से टॉपिक्स है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स है जिससे उसको जो है कितने एम सी क्यूज़ आते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह based on my two two attempts experience. Okay friends, आप लोगों ने टेंशन नहीं लेनी प्रिपरेशन के लिए जो मटेरियल्स है, ठीक है। मैं आपके साथ जो है इस video के एंड में या नेक्स्ट video में या नीचे video के डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर करूँगा बुक्स लिस्ट कि कौन कौन से बुक्स जो है आपने यूज़ करने हैं, ठीक है। तो बस आपने प्रिपरेशन करनी है। आप ओपनली आप मुझसे कमेंट में प्लीज़ जो टॉपिक्स में आपको मस, मसला है या कोई और क्वेश्चंस है तो काइंडली आप कमेंट में उसको शेयर करें ताकि मैं उसको सही तरीके से आपके साथ जो है वो एड्रेस करूं। क्योंकि अभी मैं फ्री हूं तो कुछ डेज़ बाद मेरा सी एस एस प्रिपरेशन भी चल रहा है, तो अगर शेड्यूल बिज़ी होगा तो कुछ दिन फ्री है, तो इसके साथ मैं चाहता हूं कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ अगर हेल्प हो जाए तो अच्छी बात होगी, ठीक है। बाकी ये कि जो मार्क्स एलोकेशन है उसको मैं मैंने जो है अपने टू ईयर ये टू अटेम्प्ट एक्सपीरियंस के बेस पे मैंने इसकी एलोकेशन की है, ठीक है। Past paper जो है लकीली मेरे पास वो पास्ट पेपर्स हैं जिसके थ्रू मैंने ये इसको जो है डिफरेंट टॉपिक्स वाइज जो है सिलेबस वाइज मैंने इसको कैटेगराइज़ किया है। अच्छा, ट्वेंटी टू है इंग्लिश मार्क्स के, रिमेनिंग एटी परसेंट मार्क्स में ना उसमें मेजर जो पोर्शन है वो है अकाउंटिंग का, ठीक है। अगर आपकी अकाउंटिंग अच्छी है, मैंने मैं अभी आपको एक बुक भी अभी रिकमेंड कर रहा हूँ, इंशाल्लाह आपके तो फोर्टी परसेंट पक्के मार्क्स जो है उसी अकाउंटिंग बुक से कवर होंगे। ये मेरा आपके साथ गारंटी है, इंशाल्लाह टेस्ट के बाद आप ज़रूर मुझसे जो है राब्ता करेंगे, ठीक है। इसमें यह है कि अकाउंटिंग का जो थर्टी से लेके थर्टी फाइव परसेंट ये एरिया अटेम्प्ट होगा, ठीक है। थर्टी परसेंट से लेके थर्टी फाइव तक ये वेरी करता है, ये फोर्टी तक भी चला जाता है, ठीक है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है पोर्शन वो है अकाउंटिंग। तो आप माइंड में रखें कि अकाउंटिंग आपने सही तरीके से तैयार करनी है, वो भी बिल्कुल बेसिक लेवल के, ना कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स डिफरेंट जो है आप कॉन्सेप्ट्स पढ़ें, ठीक है। वेरी बेसिक्स आपने पढ़ना है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट एरिया है वो है ऑडिटिंग। ये ऑडिटिंग जो है ये 15 परसेंट से लेके 20 परसेंट तक जो है इसको इसके एम सी क्यूज़ आते हैं, 15 नंबर से लेकर 20 मार्क्स तक ये वेरी करता है, ठीक है। थर्ड पोर्शन जो है cost accounting and financial planning, ये 20 परसेंट के जो है इससे एम सी क्यूज़ जो है अटेम्प्ट होते हैं, ठीक है। आ, फिर थोड़ा सा जो इम्पोर्टेंट एरिया है वो है पब्लिक प्रोक्योरमेंट रूल, उससे दो से लेके चार एम सी क्यूज़ अटैम्प्ट जो एम सी क्यूज़ जो है वो एग्जामिन होते हैं, वो भी सिंपल होते हैं, ठीक है। पेंशन रूल से तकरीबन दो से चार नंबर जो है आते हैं, वो भी वेरी बेसिक्स के हैं, इस तरह नहीं कि बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस उसमें होती है, बिल्कुल बेसिक ही। ये भी मैं आपके साथ इंशाल्लाह डिस्कस करूँगा वीडियो में लेक्चर के थ्रू, ठीक है। और बाकी जो सिलेबस के जो बाकी एरिया है वो जितने परसेंट रहते हैं ना उस पर ये स्कैटर्ड आते हैं, कभी बजट से आते हैं तो वो भी तो कास्ट में ही आएगा, ठीक है। तो इस तरह ये मैंने कैटेगराइज़ किया था, तो उसमें आपको तो आइडिया होगा कि अकाउंटिंग का जो है मेजर पोर्शन है, ठीक है। फिर cost accounting का और ऑडिटिंग का, ये थ्री एरियाज़ अगर आपके स्ट्रांग हो गए ना तो आपने इंशाल्लाह सेवेंटी से प्लस मार्क्स जो है लेनी है, ठीक है। आ, अच्छा अच्छा आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों को मैं अभी जो सजेशन दे रहा हूँ ना, आप लोग सबसे पहले सिलेबस मैंने आपके साथ शेयर किया, सी पी एस के सिलेबस का वेट ना करें, ठीक है, क्योंकि ये जो एरियाज़ है ये कंसिस्टेंटली से हमारे दस साल से, तो अभी भी चेंज नहीं होगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो आप उसी के प्रिपरेशन स्टार्ट करें। अकाउंटिंग की आप सबसे पहले आपने अकाउंटिंग की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। मैं आपके साथ एक बुक रिकमेंड कर रहा हूँ, उस बुक को लें, उसके कंटेंट्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँ और आप लोगों को जो है आप लोगों के साथ मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि इस बुक के जितने भी कंटेंट्स हैं ना, इसके मैं वीडियोस बनाऊंगा, लेक्चर्स बनाऊंगा हर चैप्टर के, और मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपके साथ एफ सी पी एस का जो Past Paper है उसको शेयर करूंगा, उससे फिर आप ख़ुद कंपेयर करेंगे कि आप जो मेरे जो जो, जो मैंने एडवाइस किया था उससे आपके कितनी जो है हेल्प हो रही है, ठीक है। तो जो बुक मैं आपको रिमेंड कर रिकमेंड कर रहा हूँ ना वो है प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग, ये राइटर्स का नाम है एम ए गनी, ये बुक है। इसको मैं अभी आपके साथ पिक्चर भी शेयर कर रहा हूँ और इसके कंटेंट्स है ना वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो आप काइंडली इस बुक को लें, ठीक है। इसमें बिल्कुल चैप्टर टू चैप्टर मैं आपके साथ जो है हेल्प आउट करूँगा। इसके इस इसके चैप्टर के एंड पे एम सी क्यूज़ भी हैं जो बिल्कुल बेसिक लेवल के ही हैं और आप लोगों को ख़ुद पता हो बिल्कुल एफ सी पी एस वाले बेसिक ही टच करते हैं।
अच्छा, जब हम इस बुक को पढ़ेंगे, ठीक है, अकाउंटिंग में आपके साथ इंशाल्लाह ये गारंटी के साथ मैं आपके साथ ये सब टॉपिक्स, ये कंटेंट्स में लेक्चर्स के थ्रू आपके साथ इसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो काइंडली आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें ताकि अकाउंटिंग ये सारे लेक्चर आपको मिल जाए। इंशाल्लाह इसके बाद हम cost accounting पढ़ेंगे और इसके बाद हम फिर ऑडिटिंग भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो फुल FCPS syllabus cover करूँगा, लेकिन आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आप लोगों को अपडेट मिलता जाए, ठीक है। अच्छा, इस बुक के जो कंटेंट है ना, ये 40% थर्टी परसेंट से लेके 40% एम सी क्यूज़ इस बुक से ही आएंगे। आपने किसी और बुक को नहीं लेना, ना ही आपने दो तीन चार बुक्स को लेना है, ताकि क्योंकि एक साइकी होता है स्टूडेंट्स के, जितने ज़्यादा बुक्स होंगे उतनी उनके जो है मोटिवेशनल लेवल हाई होगी कि मेरे बुक्स ज़्यादा है तो मेरा जो है टेस्ट अच्छा हो जाएगा। लेकिन ये ऐसा नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल बेसिक से ही एम सी क्यूज़ आएंगे। अच्छा, इस बुक का जो कंटेंट है ना, ये अकाउंटिंग का प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग बुक है। इसमें एक तो एक इंट्रोडक्शन है, फिर इसमें जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है मैं आपके साथ जो है उसको शेयर कर रहा हूँ। Accounting principle and accounting equation, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, इसे गारंटी के साथ मैंने हाईलाइट भी किया है, जो उससे दो तीन एम सी क्यूज़ Past Papers में भी आए भी हैं, ठीक है। Nature of accounts and rules of debit and credit, इससे भी एक दो क्वेश्चन ज़रूर आएगा, हर टेस्ट में इससे आता है। जर्नल, लेजर, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, ठीक है, sub division of journal and cash book, sub division of journal other cash book, provision of bad debts and discount, इससे दो एम सी क्यू ज़रूर आएंगे। कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, इसका जो डिफरेंस है, इससे भी तकरीबन दो से लेकर तीन एम सी क्यूज़ ज़रूर आते हैं। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स, जो डिफरेंट एरर्स है ना, principal error of principal error commission, इससे भी हर टेस्ट में जो है दो तीन एम सी क्यूज़ आते हैं। फिर इसमें कंसाइनमेंट अकाउंट्स है, इससे भी कुछ जॉइंट जॉइंट वेंचर है, इसमें पार्टनरशिप अकाउंट्स है, कंपनी अकाउंट्स है, डिप्रिसिएशन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, इससे चार से लेके पाँच एम सी क्यू ज़रूर इससे आते हैं। Provision, reserve and sinking funds and computer. तो इन शॉर्ट ये बुक बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा, तो आप लोग ये बुक लें, ठीक है। और मैंने अपने नोट्स बनाए हैं इस बुक से, शॉर्ट फॉर्म में मैंने नोट्स बनाए हैं जो एक दिन में या दो दिन में आप इसको इजीली रिव्यू कर सकते हैं। अगर आप दो तीन मरतबा रिव्यू करें तो फिर एक घंटे में भी आप इसको रिवाइज़ कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को माइंड में वो सब कुछ पेस्ट हो जाएगा। तो इंशाल्लाह मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा। ऑलरेडी मेरे जो है बैच फाइव के क्लासेस अभी स्टार्ट होने वाले, जो स्टूडेंट एनरोल होना चाहे तो व्हाट्सएप नंबर इसके नीचे दिया हुआ है, तो उस पर आप मैसेज करें अगर आप जो है इंटरेस्टेड है क्लासेस में, क्योंकि मैं आपके साथ चैप्टर एक्सप्लेन करूंगा। बिल्कुल हमारा जो फिज़िकल क्लासेस तो नहीं है, लेकिन जूम के थ्रू हम क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है। मैं साथ जो लेक्चर दूंगा उसके नोट्स भी साथ शेयर करूंगा, और ये रिकॉर्डेड फॉर्म लेक्चर्स नहीं होंगे, ये बिल्कुल ऑनलाइन क्लासेस होंगे, ठीक है। प्रॉपर इसमें स्टूडेंट्स ऑनलाइन पार्टिसिपेट करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, और।
जो एंड में इनके साथ जो है अपने नोट्स भी शेयर करूँगा, हर लेक्चर के नोट्स भी शेयर करूँगा और जो पर्सनल नोट्स मैंने बनाए उसको भी शेयर करूँगा। तो काइंडली आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स को भी इसको रिकमेंड करें। इंशाल्लाह आप अगर आप किसी स्टूडेंट को भी कोई मसला हो तो ओपनली आप 24 बाई सेवन जो है मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। मैं अपना पर्सनल नंबर व्हाट्सएप जो है आपको शेयर कर रहा हूँ, तो आप काइंडली उस पर भी और इस वीडियो के कमेंट्स में भी आप जो है अपने शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो एक और वीडियो मैं बना रहा हूँ, उसमें भी अगर जो स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं, अगर उनके कुछ और क्वेश्चन है प्रिपरेशन के बारे में, तो मैं वो भी साथ शेयर करूँगा। थैंक यू एंड अस्सलाम वालेकुम and wish you best of luck.